क्या हुआ तो जो आज आपने अ, जो है अपनी पत्नी का प्रेम हम्म।
दोनों को गलत साथ जाएगा और लड़का मम्मी के साथ जाएगा और बाहर में जाके जो भी करेगा वो खुशी से दोनों को करेगा।
हम्म।
मेरे साथ तो पत्नी 2017 से है ही, ये लड़का के साथ दो साल से ढाई साल से बातचीत चलता था।
हम्म।
कहते हैं इश्क पर किसी का जोर नहीं चलता और प्यार अंधा होता है। इसमें ना तो उम्र की सीमा देखी जाती और ना ही रिश्ते ही मायने रखते हैं। रिश्ते को तार-तार और शर्मसार करने वाली एक घटना भागलपुर के sultanganj से आई है, जहां एक महिला ने अपने ही जेठानी के बेटे यानी भतीजे से शादी रचा ली है। दरअसल sultanganj thana क्षेत्र के मिरहट्टी पंचायत के वीरवन्ना गांव के नंदेश्वरी मांझी की शादी 2017 में पूरे हिंदू रीति रिवाज से मुंगेर जिले के वर्धा निवासी मीनाक्षी के साथ हुई थी। शादी के चार वर्षों तक पति पत्नी के बीच काफ़ी अच्छा रिश्ता रहा, लेकिन साल 2021 के बाद इन दोनों के वैवाहिक जीवन में मनीष आ टपका और धीरे धीरे मीनाक्षी अपने ही पति के बड़े भाई के बेटे के आकर्षित होने लगी। दोनों के प्यार का परवान चढ़ना इनके घर वालों को पता चला और लगातार घर वालों ने दोनों को रिश्ते की दुहाई देकर समझाने की कोशिश भी की, लेकिन जब सर पर इश्क का भूत सवार हो तो रिश्ते मायने नहीं रखते। इश्क और वासना के खेल में कई बार परिजनों ने मनीष और मीनाक्षी को आपत्तिजनक की स्थिति में पकड़ा। दोनों पर परिजनों की बातों का असर न होता देख पति नंदेश्वरी मांझी अपने परिजनों के साथ sultanganj थाने पहुंचा और महिला डेस्क से मदद की गुहार लगाई। महिला डेस्क के द्वारा दोनों प्रेमी जोड़े को थाना बुलाकर समझाने बुझाने का प्रयास किया गया।
संबंध में पकड़े जाने के कारण गांव समाज के थाना में अवैध किया था।
हम्म।
उसके बाद थाना से लिख लिख के दिया कि पति पत, पत्नी पति के साथ जाएगा और लड़का मम्मी के साथ जाएगा और बाहर में जाके जो भी करेगा वो खुशी से दोनों को करेगा।
हम्म। हम्म। लड़की का मैके कहाँ है?
लड़की का मायके बरदे मिर्जापुर मुंगेर।
कितना दिन से इस कितना दिन से ये आपके साथ में अ, यानी कि रहती थी और इस तरह का काम करती थी?
मेरे साथ तो पत्नी 2017 से है ही, ये लड़का के साथ दो साल से ढाई साल से बातचीत चलता था, लेकिन हमको पता नहीं चलने दिया।
हम्म।
हाँ मेरा नाम नंदेश्वरी मांझी।
तुम्हारा नाम क्या है?
लेकिन जब दोनों शादी करने के लिए अड़े रहे तो उसके बाद मीनाक्षी के पति महेश्वरी ने बड़ा दिल दिखाते हुए sultanganj के हनुमान मंदिर में दोनों की शादी देर रात करवा दी। खुलासा के लिए भागलपुर से श्याम सिंह की यह रिपोर्ट।